आप सभी का आज के सेशन में theories of evolution आज lecture 5 है और आज हम modern synthetic theory को ही continue करने जा रहे हैं जो modern synthetic theory आज के संदर्व में प्रासंगिक है इसको सर्व मानने जो है माननेता मिली हुई है इसी theory के बारे में जानकारी लेंगे कि modern synthetic theory का मतलब यह है कि आज की date में evolution से related जो भी हमारी information है उस information को इस theory ने कैसे बखो भी explain किया यह theory किसी एक scientist की देन नहीं है इसमें बहुत सारे वैज्ञानिकों का योगदान रहा है और उसका जो निचोड निकल करके आया है यानि कि evolutionary process को आज किस तरह से समझा जाता है उसी चीज़ के उपर आज भी हमारा session है तो आज के session में हम modern synthetic theory को ही conclude करेंगे और उसके बाद hardy venberg equilibrium के बारे में जानेंगे जो की continuation of modern synthetic theory ही कह सकते ही नवे लेकिन उसके assumption कुछ अलग है उसको समझने का deal करने के तरीके कुछ अलग है तो अगले session में हम hardy venberg equilibrium के बारे में जानेंगे अभी आज हम समझेंगे modern synthetic theory को continuity में कल जहां सक complete किया था तो कल की जो theory थी जिसमें हमने founder effect के बारे में बात करी जिसमें हमने bottle neck effect के बारे में बात करी वो तो एक part था एक concept था लेकिन आज जो हम detail में discussion करने जा रहे हैं याने कि actual process किस तरह से नई species का प्रादूर भाव होता है याने कि नई species कैसे बनती है इसके बारे में आज जादर detail में हम समझने वाले हैं तो स्वागत है बच्चों आप सभी का जो आज के session में आए हुए हैं इशा, शीतल, कोमल, सुर्भी, दिगविजे, इसके लावा निकु ने जोइन किया आड़ जी, आचल, हभीबुल्ला, काफी बच्चे आ चुके हैं शुरू कर देते हैं session को और all those students जिन्हों ने आज पहली बार मेरा session जोइन किया है और ये सारी चीजे सेकेंडरी हैं जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ आप है primary तो मेरे sessions को अपने social media platform पर hash neat life daily के थूँ शेयर कर दिया करें ताकि इस revolution के बारे में country के हर एक बच्चे को पता चलता रहे बचों बात करतें telegram channel की telegram channel को access करने के लिए सबसे पहले आपको telegram app install करना पड़ेगा telegram app को install करने के बाद go to the browser और जा करके live daily.me forward slash chat जैसे ही आप type करेंगे आप इस channel के साथ जुड़ जाएगे benefit यह होगा आपको सारे के सारे updates मिलने लगेंगे आपके session से related एक और बहतरीन feature live daily.me forward slash neat इस feature के तुरू आप अपने सारे previous lecture देख सकते हैं जो हमने पहले YouTube पर किये हुए हैं तो इस तरह का एक playlist भी आजाएगी उस playlist से आप एक एक lecture chapter wise एकसेस कर सकते हैं वहीं से PDF note भी डाउनलोड कर सकते हैं बात करते हैं academy subscription के बारे में country का best learning platform मिलती है structured life classes वो भी country के best educators के तुरू और एक दो नहीं सारे के सारे best educator आपको यहाँ मिल जाते हैं right you can interact with the educators live pole leader board test series analysis और live doubt clearing session जैसे बहतरीन feature आपको यहाँ पर मिलते हैं अब सारे के सारे doubts यहीं पर clear कर सकते हैं बचों हमारे year long batch courses already running हैं तो इन batches के साथ जो ने अपनी तयारी को और उंदा करें इसके अलावा मैंने biology का complete course start किया है morning hours में 11 बजे से 12 बजे तक चलता है तो आप उस course में भी enroll कर सकते हैं स्टार्टिंग से complete biology करांगा उस बैट तो करना कैसे अन academy subscription के लिए तो सबसे पहले आपको install करना है अन academy learning app को install कर लीजिए इवें जो 12 के बच्चे हैं वो भी 24 मंद का subscription ले सकते हैं अगर next year पहली बार need देने जा रहे हैं आप एक बार में निकल जाते हैं very good आप उस subscription को किसी और को gift कर सकते हैं अपने किसी friend को क्योंकि one year और two year के subscription में बच्चों बहुत ज़ादा difference नहीं है price difference तो I would advise कि two year का ही subscription ले better रहेगा in fact अगर मान लीजिए by chance आपको कभी improvement के लिए देना ही पढ़ गया तो within that very less cost extra cost पर आप कर सकते हैं use करिये code प्रदीप life इस code को use करते हैं आप मेरे batches के साथ जुड़ जाते हैं और neat ugy category में जितने educator हैं सब के batches के साथ जुड़ जाते हैं code एक फायदेया नेक काफी बच्चे इस वक्त आ चुके हैं एक बार जरा मैं quickly देख लूँ मेरे कौन कौन से बच्चे आ चुके हैं अदवैत मलिक मालतेश शिवांशू साक्षी हेमंत पारस देवबाजी बहुत से बच्चे आ चुके हैं रवी शंकर स्वागत है बच्चों खुश मार्क सुर् यह देख लिजिए बच्चों यह घोडे हैं घोडों की different type की नसले होती हैं अब देखिए यहां पर जब हम बात करते हैं variations की तो एक ही नसल के घोडे सारे के सारे घोडे किसी एक character के लिए जरूरी नहीं है कि बहुत अच्छे से adapted हो यह तो individual humans में भी हो सकता है यानि कि variation होत तो पीछे की तरफ गिरेगा तो चोट ज्यादा लगेगी देख लीजिए इसको ठेश सी लगती है और यह घुटनों के बल आ जाता है घोड़ा आगे फिर यह नहीं जा पाएगा तो देख लीजिए किस तरह से slip कर रहा है उस चटान में अब इसका मतलब यही हुआ कि variations कु आपको यही बताना था कि variations होते हैं organisms में और वो variations किस तरह से effect करते हैं यह चीज आप थोड़ा-थोड़ा समझना शुरू करें चलिए शुरू करते हैं आज की तो बचों कल के session में हमने discuss किये थे कुछ चीजों के बारे में जैसे genetic drift हो गया genetic drift में हमने देखा कि जो एक छोट population है उसमें से कुछ individual किस तरह से screen out हो जाते हैं bottleneck effect हो गया या founder effect type की चीज़े हो गया इसी में एक क्रम में और आता है non random mating evolution में random mating evolution का का कारक नहीं है ध्यान से समझे रैंडम mating का मतलब हो गया एक प्रजाती के जीवों में किसी तरह का bias नहीं है कोई जीव किसी के साथ भी mating कर रहा है तो gene pool equally distribute होता रहता है gene pool में जो gene की frequency होती है या allele की frequency होती है distribution उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा मान लीजिए लाल पीला हरा तीन तरह की allele है से for example लाल पीला हरा तीन तरह की allele है simple सी बात है और तीनों के बीच में combination किसी भी आधार पे हो रहा है non random है random का मतलब है कि किसी निर्दिष्ट तरीके से नहीं है लाल पीला हरा तीनों के बीच में random हो रहा है crossing over तो उसमें हमेशा mixture बराबर ही रहेगा लेकिन ध्यान दीजिए लाल पीला हरा में लाल और पीला कहें कि हम ही combination बनाएंगे हरे को छोड़ दिया तो क्या होगा तो इसका मतलब है एक नए प्रजाती बननी शुरू हो जाएगी यानि कि bias जैसे ही आ गया तो एक नए प्रजाती बननी शुरू हो जाएगी इसी को कहते है नौन रैंडम मेटिं रैंडम मेटिं होने से evolution नहीं होता है लेकिन random मेटिंग से और non-random मेटिंग से evolution के chances हो जाते है जाल यह बात करते ह इस पर यह non-random या random mating क्या चीज़ है एक है repeated mating between individual of certain selected trait change the gene frequency पुछ selected trait के बीच में अगर mating होती है तो gene frequency में फर्क पड़ जाता है जैसे selection of more brightly colored male bird by a female bird may increase the gene frequency of bright color in the next generation अब ध्यान दीजिए birds में एक tendency होती है कि जो चटकीले रंग होते हैं bright color वाले males होते हैं वो एक तरह की courtship display करते हैं और मान लीजिए जिन males में bright color है females उनी को पसंद कर रही है तो अगली progeny में जादा तर bright color वाले ही आने के chances हैं क्योंकि यहां पर एक तरह का selection हो गया याने कि non random condition हो गया एक तरह की choice आ गई समझ भाइबात तो जहां पर आ गई choice आप लोग आपस में ही बाते किये जा रहे हैं आप session में आए भी हैं ऐसा नहीं कि आप session में नहीं आए याने कि interest आपका है समझने का लेकिन आपस में ही बा कर दीजी आपकी मर्जी है मैंने तो किसी को पकड़ा नहीं है like करो चाहे dislike करो आपकी मर्जी है अच्छा लगे तो like करीए अच्छा ना लगे तो dislike कर दीजे बटन बनाया इसलिए गया अगर मुझे सिर्फ like ही कराना होता तो dislike का button तो मैं देता ही नहीं मैं याने की YouTube नहीं देता है, ठीक है, चालो, आगे बढ़ते हैं, जोग सपार्ट, let's now concentrate, मुस्कान, thank you for the roses बच्चे, thank you, ठीक है, दानिश का प्रश्ण है कि कोर्स कब तक complete होगा, कोर्स तो चली रहा है बच्चे, complete भी हो जाएगा, और अब एक एजुकेटर अकेला तो ले नहीं रहा, मैं भी ल आया है, इस session में भी कराऊंगा, इस चीज़ को लेके आप बिल्कुल बे फिकर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ जो बात मैंने समझाने की कोशिश करी, वो समझने कोशिश करी, more brightly colored male bird को अगर हर बार female bird choose करती रहेगी, तो brightly colored ही आएगे, जादा तर उस अगली generation में, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, नई प्रजाती का श्रिजन हो रहा है, यानि कि brightly colored accumulate हो रहा है, light color eliminate हो रहा है, bright color accumulate हो रहा है, और light color eliminate हो रहा है, क्योंकि mating ही नहीं होगी, अब जब उसको mating के process में वो विचारा ही नहीं पाएगा, light color वाला, तो अपनी progeny कैसे बढ़ाएगा, simple सी बात है, तो non random mating is a event in evolution creation, चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और समझाते हैं आपको, hybridization एक और प्रधती है, जिसको कहते हैं hybridization, hybridization जब भी होगा, वो हर बार variations को lead करेगा, variations आएंगे, hybridization और उनी variation से आप समझी सकते हैं कि evolutionary process होगा, तो hybridization क्या, it is the crossing of organism which are genetically different in one or more trait, अलग-अलग character के organism की जो crossing over होती है, उसी को hybridization कहते हैं, it helps in intermingling of gene of different group of the same variety, species and sometimes different species, जादा तर same species के ही different allele की mixing होती है, कभी-कभी अलग species भी हो सकती है, now all the above factors produce genetic variation in sexual reproduction, तो ये hybridization भी genetic variations को produce करता है, लेकर के आता है, genetic variation है, तो जाहिर सी बात है, evolutionary sequence में ये काम में आएगा ही आएगा, आगे बढ़ते हैं, ये देख लीजिए, अब dogs को देखिया, अलग-अलग प्रजाती के dogs के बीच में अगर mating कराई जाती है, तो जाहिर सी बात है, hybridization होता है, और hybridization अगर है, तो नई-नई breed बनके आती है, इसको artificial selection के नाम से भी जाना जाता है, आप तो जानते ही है, wolf के बारे में बात करी, dogs जो है, wolf की ही प्रजाती है, dogs belong to the same species as that of wolf, canis canis lupus, canis lupus familiaris, dog को कहा जाता है, तो उसी की sub-species है, इसका मतलब जो अलग-अलग प्रजाती के dogs आपको दिखाई देते हैं, ये mating की वज़े से, hybridization की वज़े से, hybridization से नई-नई प्रजातियां उत्पन होती है, बन करके आती है, अब बात करते है, isolation, जिसको कहते हैं, geographical isolation, य of mating, amongst interbreeding group, due to physical, physical conditions हो सकते हैं, या biotic conditions की वज़े से, isolation देखने को मिलता है, isolation का मतलब है, कि mating नहीं होने दिया जा रहा, जैसे zoo में मालीजे, जानवरों को पकड़ करके, बंद करके रख दिया, अलग-अलग कट घरे में रख दिया, तो mating तो हो नहीं पा रही, तो इसको कहते हैं, isolation, so isolation is the prevention of mating amongst interbreeding group, due to physical हो सकता है, जैसमें कि geographical होते हैं conditions, ecological conditions हो सकते हैं, यहाँ पर एक geographical condition दिखाता हूँ बच्चे, यह जो आप यहाँ पर diagram देख रहे हैं, this is Isthmus of Panama, Isthmus is a narrow part of land, और यहाँ पर जो country है, उसका नाम है Panama, तो इसलिए कहते हैं, Isthmus of Panama, यह Isthmus है क्या continent को और South American continent को जोडने वाला छोटा सा हिस्सा है, land mass है, इसमें Panama Canal भी है, दोनों तरफ आने जाने के लिए, यहीं कहीं पर Panama Canal भी है, तो again, geographic educators आपको ज्यादा exactly बता पाएंगे कि Panama में, इस पूरे country में, कहां से canal खुदी हुई है, I am not aware exactly, लेकिन यहाँ पर canal भी है, water transport के जान दीजिए, इधर का जो सागर है, this is known as Atlantic, और जो इधर का सागर है, this is known as Pacific, और यह जो एरिया आप देख रहे हैं, छोटा सा एरिया दिख रहा है, यह North American continent है, जहाँ पर Mexico, USA और Canada जैसे देश हैं, और यहाँ का जो portion आप देख रहे हैं बच्चों, यह South American continent है, जहाँ पर Brazil पेरू, बोलिविया, इक्वेडर, वेस्ट इंडीज जैसे कंट्रीज हैं, अब यहाँ पर इस barrier की वज़े से, जो इस थमस है, लैंड मास है, इस थमस आफ पनामा कहा जाता है, लॉब्स्टर की अलग-अलग species आप देख लीजिए, इधर अलग प्रजातिया हैं, इधर अल अलग टाइप की प्रजाति बन गी, अच्छा, बायोटिक भी हो सकता है, कभी-कभी, physiological barrier हो जाता है, behavioral barrier हो जाता है, mechanical barrier हो सकता है, genetic barrier हो सकते हैं, यह अलग-अलग type के barriers हैं, तो barrier कौन-कौन से हो सकते हैं, geographical barrier, ecological barrier, physiological barrier, behavioral barrier, mechanical, genetic barrier, चलिए एक एक करके barriers के बारे में जानकारी लेते हैं लेकिन द्यांद है यहां पर हम isolation का तो मतलब हो गया अलग-अलग feature से reproductive isolation तो reproductive isolation का क्या है reproductive isolation is prevention of interbreeding between population of two different species तो अलग-अलग प्रजातियों के बीच में reproductive isolation दो प्रजातियां दो अलग-अलग species यह sub species है इनके बीच में अगर prevention हो जाए interbreeding की तो इसको कहते है reproductive isolation it maintains characters of the species but can lead to the origin of new species ध्यान दीजिये बचों जो reproductive isolation होता है यह एक नई प्रजाति को उत्पन कर सकता है क्यों क्योंकि जो existing gene pool है उसमें तो mating हो ही नहीं रही ना mating का feature change हो गया format change हो गया selective हो गया तो reproductive isolation से नई प्रजातियां आसरे अब इसमें दो main sub type है pre-mating isolation और post-mating isolation दो तरह के हो सकते हैं isolation two sub type में भी considered एक है pre-mating isolation और एक है post-mating isolation प्री-mating isolation आप समझी गए mating होने से पहले का isolation और post-mating mating हो जाने के बात का isolation तो let us understand pre-mating isolation को सबसे पहले समझते हैं क्योंकि post-mating isolation से अगली generation में तो आएगी दिक्कत लेकिन एक तरफ से तो gene flow होई चुका है mating के बाद isolation हुआ है आना तो gene तो आही चुकी है now pre-mating isolation क्या होता है देखे बच्चों the physical factor operating under this sub type are mechanical isolation हो सकता है pre-mating में psychological isolation हो सकता है seasonal isolation हो सकता है mechanical isolation ज्यादा तर insects में देखने को मिलता है इनमें इनका जो genital structures होते है morphology of genitalia या reproductive organ male और female के of two population में भी very complicated and unlike reproductive structures में फरक हो सकता है genitals में फरक हो सकता है with the result population between male of one population and female of another failed to occur male और female के बीच में जो sexual population process होता है mating process वो नहीं हो पाता क्योंकि genitalia के morphology में कुछ फरक आ गया insects में diversity बहुत जादा होती है आपने देखा ही होगा इनके structure में इनके feature में diversity होती है जिसकी वज़े से mechanical isolation हो जाता है इसके बाद plants में भी देखने को मिलता है the mechanical isolation is common among insect species now in certain plant flower structure is very complicated and this prevent cross pollination between related species कई बार cross pollination को जो है favor नहीं करते हैं flower की design या structure ठीक है यह mechanical isolation में आ गया अब बात करते है psychological isolation psychological का मतलब होता है कि psychology behavior से related है behavioral differences restrict random mating of male and female individual of different species इनके अपने अपने behavior उस तरफ restrict करते हैं सब कोई सब के साथ mating नहीं करता है अलाकि species एक ही है अब देख लीजे जैसे यह मैना की बात करते हैं यह देख लीजे common मैना है जंगल मैना है यह देखो यह मैना की अलग-अलग प्रजातियां है मैना की बहुत सारी प्रजातियां होती है ठीक है तो वो sub species हो जाती है तो मैना ही तो the behavioral differences have been observed particularly during courtship courtship क्या होता है birds में आप देखते हैं जादा तर और कई mammals में भी देखा जाता है इसको courtship कहते हैं एक तरह का sexual display किया जाता है males के द्वारा usually females को attract करने के लिए animal kingdom में यह चीज़ देखने को मिलती है इसमें birds की काफी बढ़ी है courtship दिखाई देती है बहुत अलग-अलग तरीके जो peacock dance है वो एक तरह का courtship phenomena ही है इसके अलावा आपने देखा होगा कि जो mammals होते हैं चाहे वो harby war हो चाहे कारणी war हो उनमें territory को लेकर के लडाईया होती है और mating partners को लेकर के भी लडाईया होती है तो behavioral difference कई बार involving a series of stimuli and responses between the mating partner तो वो कई बार behavioral एक behavior दूसरे को ट्रेक्ट ने जैसे मैंने आपको red वाले bird का भी example बताया बच्चों ये चीजें काफी detail में पढ़ने की है एक-एक point को समझने का होता है तब जाकर क्या आपको चीजे हम तो चलिए यहाँ पर आपके silvus के हिसाब से जितना portion उससे जादा ही बता रहे हैं लेकिन ध्यान दीजिए ये चीजे थोड़ा सा practical और field work की भी आवशक्ता होती जब तक nature में आप observe नहीं करते चीजें तो उतनी आसानी से आपकी grip में नहीं आती लेकिन ना courtship behavior etc may also play an effective role in mating ये सारी चीजें mating process में effective role अदा करती है ठीक है अब ये bird तो चलिए अपने एक call निकाल रही है mating call करते हैं na birds में अब उसके partner को अगर वो call पसंद नहीं आई तो जाहिर सी बात है कि ये mating का mechanism नहीं होगा insect में pheromones वगरा होते हैं कई बार वो pheromones को detect नहीं कर पाते और इस वज़े से उनमें mating का process नहीं हो सकता तो कोई बड़ी बात तो है नहीं now seasonal isolation कई cases में हम देखते है seasonal isolation हो जाया करता है याने कि जो individuals हैं उनमें अलग-अलग season में effectiveness है क्योंकि हो सकता कहीं दूर से आकरके एक same population में mix हो गया हो this also serve as an effective barrier to gene flow here breeding period of mating individual is different for different species अलग-अलग species में हो सकता है तो ये seasonal isolation हो गया जो related species हैं उनमें भी mating फिर नहीं हो पाती है several birds show seasonal isolation due to difference in the breeding period breeding period में differences की वज़े से seasonal isolation show करती है और धीमे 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 आईसोलेशन का gap इतना ज्यादा हो जाता है कि एक नई प्रजाती ही evolve हो जाती है यानि कि जो related species हैं उनमें भी distance होना शुरू हो जाता है related species आज आपको दिखाई दे रही है related कभी वो common थी एक ही species थी उसमें फरक होता चला गया बात सिर्फ हर जेगे match करा कर ये Darwin Finches का जो Finches चली थी mainland से वो तो एक जैसी थी आगे चल करके उनमें diversification हो गया अब बात करते हैं gametic isolation की in free living aquatic form where the fertilization external अब water medium में कितने सारे gamete release होते हैं बहुत सारे organism इस पानी में रहते हैं कि सिर्फ fishes थोड़ी रहती है बहुत से organism रहते हैं तो in free living aquatic form जहां पर fertilization external है gamete produced by different species usually do not attract each other and this kind of barrier is known as gametic isolation अलग-अलग प्रजातियों के बीच में या जो sub species हैं अभी तक एक ही species थी अब नई sub species बनी उनके gamete आपस में fuse नहीं हो पा रहे किसी reason की वज़े से gametic isolation हो गया कुछ-कुछ फरक हो गया हलके से परिवर्तन से gamete fuse नहीं हो पा रहे इसको gametic isolation कह सकते हैं यह देख लिजी frogs वगरा को देखिया अब इस water में आपको frog तो दिखाई दे रहे लेकिन इसमें और भी तरह के हो सकते हैं और्ग्यानिजम amphibian में सिर्फ frog तो नहीं आते frog में rainy season में देखिये mating का process होता है external fertilization होता है male and female का जो sexual embrace होता है उसमें male भी अपना milt release करता है और female भी जितने ovum होते हैं वो सारे के सारे release करती fertilization इनका water में होता है unfertilized एग ले किये जाते हैं अब कई मचलियां भी होंगी इस पानी में में ढकी भी कई प्रजाती होंगी अब आप खुद ही सोचिए gametic isolation होगा की नहीं होगा जब बहुत तरह के gamete एक ही water में होगे कौन सा gamete किसके साथ fertilize करे वैसे तो fix होता है इनमें chemical attraction होता है लेकिन जो थोड़े थोड़े differences हो जाते हैं उनकी वज़े से gametic isolation बढ़ता जाता है पहले gametic isolation एक आदबार by chance हो गया फिर उसके बाद types में थोड़ा-थोड़ा फरक होता गया तो gametic isolation होता चला गया इससे भी नहीं नहीं प्रजातिया आती है समझ में आरी बात now post mating या post zygotic isolation post mating प्री mating isolation हमने देख लिया कि mating से पहले का जो isolation है जिससे mating ही नहीं हो पाती अब मान लिजिए यहां पर mating हो गई post mating है post zygotic isolation मतलब fertilization भी हो गया उसके बाद भी isolations हो जाते हैं वो कैसे isolation है तो देखिए जो main factor operating under this subtype are incompatibility hybrid inviability hybrid बना तो सही लेकिन viable नहीं है hybrid sterility sterile हो गया जो अगला generation produce हुआ है दो species के नीच में and hybrid breakdown तो यह चीजें भी देखने को मिलती है क्योंकि इन isolation से भी again it leads to the evolutionary sequence ठीक है ना चालिए आगे बढ़ते है incompatibility को देखे है in some instances mating takes place between populations but fertilization may not takes place और even fertilization may occur but no hybrid progeny will be formed क्याने कि सारा process हो रहा है लेकिन incompatibility है incompatibility की वजे से कोई progeny नहीं प्रोविंस हो रही in plants pollen tube fail to grow and will not reach any ovule यह हो सकता incompatibility pollen tube की growth ही ना हो तमझ में आ रही तो एक तरह से restriction हो रहा है evolutionary process काम कर रहा है अब बात करते है hybrid inviability की यहाँ पर normal fertilization तो हो रहा है इसमें कहीं कोई शक नहीं है hybrid offspring भी बन रहा है but the hybrid has reduced viability अब hybrid जो बन गया वो आगे की progeny नहीं कर पा रहा है आगे का reproduction नहीं कर पा रहा है तो वो wipe out हो जाएगा सीदी सी बात है तो the hybrid inviability में appear at any stage of development यह कभी भी देखने को मिल सकती है hybrid inviability hybrid हलाकी बने बहुत तरह के है now अब बात करते है hybrid sterility hybrid inviability की अगर हम बात करें तो आप देख लीजिए ligan, tigon, liger और tigon इनके नाम आपने सुने हुआ है तो यह भी एक तरह की इसी तरह की processes को करते है hybrid inviability को show करते हैं यानि कि hybrid produce तो हो गये लेकिन वो अब आगे बहुत जादा viable नहीं है अब कुछ-कुछ है hybrid sterility को lead कर जाते हैं मतलब sterile ही हो जाते हैं in many cases hybrid may be vigorous and live to sexual maturity but are sterile sexual maturity तक तो जाते हैं लेकिन sterile हो जाते हैं या meat नहीं produce करते हैं जैसे कि बड़ा common example आता है horse and donkey का दो अलग-अलग species हैं और एक अगर hybrid mule बनता है जिसका male donkey और mare यानि कि female horse की mating की वज़े से mule बनता है फिक है ना donkey, male donkey और female horse की mating से mule बनता जिसको खचर भी कहा जाता है यह sterile होते हैं इसी तरह से हिनी भी पाई जाती है mating between stallion stallion यानि कि male horse result in a hybrid called hini both mule and hini are sterile mule और hini hardy work में use किये जाते हैं इनको बोज़ा ढोने वगरा के लिए इस तरह के कामों में लिया जाता हैं बहुत hardy animals होते हैं इसमें कोई शक नहीं लेकिन आगे की generation को नहीं produce कर पाते यानि कि यह produce तो हुआ, progeny तो आई लेकिन वो प्रोज़नी आगे अपने आपको नहीं कर पाएगी तो evolutionary process में इनका भी काम खतम हो गया, इससे भी कुछ बना नहीं और दोनों अलग-अलग species बन गए क्योंकि जब sterile है नहीं तो इनकी प्रजाती आगे नहीं बढ़ेगी तो वो gene pool जो horse और donkey की mating की वज़े से आया वो आगे नहीं बढ़ सकता, तो अलग-अलग बन गए horse और donkey में divide और तगड़ा होता गया दोनों के बीज में, मतलब दोनों अलगी species हो गए over the long period of time, starting में तो मान लीजे थोड़ा-थोड़ा differences थे, now hybrid breakdown, hybrid breakdown क्या होता है hybrid breakdown में सब कुछ हुआ, normal हुआ और hybrid vigor भी आया, F1 generation में, ध्यान दीजे in some instances, not only vigor hybrids are produced but also these hybrid produce F2 individual of back cross progeny F1 generation में better progeny मिली लेकिन जब F2 generation आया, तो back cross वाली progeny मिल गया यानि की parent type ही मिल गया तो इसमें क्या कहते हैं, इसको hybrid breakdown कहते हैं hybrid बना तो सही, hybrid vigor भी आया, लेकिन वो continue नहीं हो पाया वो breakdown हो गया, यानि की parent type ही हो गया unfortunately hybrid breakdown result in the F2 and back cross generation as these generation have reduced vigor of fertility और बोथ इनके बाद फिर इनकी progeny आगे नहीं बढ़ पाती है समझ भाई बात, तो hybrid breakdown जैसा feature भी देखने को मिल पाया now hybrid breakdown examples of species that breed in captivity and produce fertile hybrid are कुछ example देख लेते हैं जो fertile offspring को produce तो करते हैं लेकिन इन में hybrid breakdown जैसा phenomena देखने को मिल जाता जैसे African lioness panthera leo और Asian tiger panthera tigris अमारे एशिया का tiger panthera tigris और वो मेल होगा African lioness याने की female African lion प्रोड्यूस करेगा टाइगान टाइगान मतलब मेल तो जो है टाइगर था और African lioness है तो panthera leo tiger और lion का cross जो कराके देखा गया है Asian tiger याने की male Asian tiger और female lion African lion जिसको lioness कहेंगे प्रोड्यूस करता है टाइगान इसी को अगर उल्टा कर दीजे तो लाइगर भी कह सकते है लाइन और टाइगर का cross male और female को interchange कर दिया अगे पोलर बियर और अलासकन ब्राउन बियर पोलर बियर और अलासकन ब्राउन बियर के बीच में भी इस तरह की hybridization process किया गया इसके अलावा मलार्ड एक डक और पिंटेल डक दो अलग अलग तरह की बत्खों के बीच में भी crossing कराई गई और इस तरह की चीज़ देखी गई है ना then platy and sword tail fishes platy और sword tail fishes के बीच में भी कराई गई तो यह सब hybrid breakdown के example में आ जाते है यानि कि hybrid वीगर आता तो है F1 generation में आपने देखा होगा जो tygons होते हैं यह lion और tiger से भी बड़े होते हैं लेकिन इनकी जो प्रोजेनी होती है उसमें viability नहीं रहती और वो parent जैसे parent से भी थोड़ा सा उनके अंदर reduce ही हो जाती है viability यानि कि वीगर reduce हो जाता है तो यह चीज़े थी hybrid breakdown से related now यहां पर देखिए it is important to note that these species do not interbreed in natural condition इनको हमने कराया induced breeding natural condition में यह interbreed नहीं करते हैं इसका मतलब क्या हुआ कि same दिखने वाले दो अलग-अलग प्रजाती हो चुके हैं यह species का formation हो गया तो यह जो factors हैं यह evolutionary process में अपना role play करते रहते हैं आई बाद समझ में इस तरह से जो isolation हो गया reproductive isolation हो गया तो reproductive isolation से किस तरह के कारेकरम बनते हैं अलग-अलग प्रजातिया बन गई सी निगनी बाद में आप उनको cross भी कराते हैं तो कुछ फरक नहीं पड़ता है यह यहाँ पर बताने की कोशिश करी गई reproductive isolation now the achievement of reproductive isolation through the combined effects of isolating mechanism appear to be an important step in speciation species याने की प्रजातियों के श्रजन में reproductive isolation एक बहुत ही important tool है so achievement of the reproductive isolation through the combined effect of isolating mechanism जो अलग-अलग mechanism हमने देखे isolating mechanism जो isolate करने का काम करते हैं याने की hybrid vigor में जैसे हमने देखा कि hybrid breakdown हो गया तो अगर हम कोशिश भी करते हैं कि उसको continue करने की नहीं होता है वो reproductively isolate हो चुके हैं इससे एक नई प्रजाती के श्रजन की तरफ रास्ता बढ़ जाता है यहां तो हमने प्रजातियों के बीच में दिखाया अब एक समय तो रहा होगा कि same genus को belong करते हैं जो organism same genus को belong करते हैं दो अलग species को belong करते हैं तो एक time तो रहा होगा जब वो common family के हैं common ancestor हैं उनके common ancestors के बीच में से separate हो गए होंगे अब यह synthetic theories हैं क्यों synthetic theory क्योंकि natural condition में क्या घटा होगा घटना हम उन घटनाओं को देखने नहीं जा रहे हैं natural condition में कैसी घटनाएं घटी होंगी हमने उन घटनाओं को नहीं देखा हमने assumption लगा लिया कि इस तरह से reproductive isolation हुआ होगा और उस reproductive isolation की वज़े से mating ने हुई इसका उदाहरण बड़ा साफ है कि जो अलग-अलग species हैं same genus को belong करती हैं आप mating करा के देख लिए नॉर्मल condition नहीं होत है समझ में आ गई बार एक बार यह example में आपको quick review फिर करा देता हूं क्योंकि यह चीज़ को थोड़ा सा आपको अच्छे से समझ करके चलना ही पड़ता है otherwise confusion हो सकता है तो मैंने आपको बताया क्या बताया quick recap isolation hybridization बताया ठीक है ना non-random meeting specification का कारण non-random meeting non-random meeting का मतलब है कि chosen individuals के बीच में meeting होगी तो एक तरह के character बढ़ेंगे दूसरे तरह के character घड़ जाएंगे तो non-random meeting एक बड़ा important role play लेकर था फिर बात करी hybridization की hybridization से भी कुछ-कुछ नए-नए character आते है यह जो नए character आ गए आगे चल करके यह character दुबारा से merge नहीं करते population में क्योंकि isolation जैसे time काम करते हैं isolation में कौन-कौन से आ गए जो meeting को prevent कराएंगे geographical barrier हो गया ecological barrier हो गया physiological, behavioral, mechanical, genetic इस तरह के barriers हो गए तो इन से नई प्रजाती के बनने का रास्ता और मजबूत हो गया अब reproductive isolation dog और wolf के बीच में बहुत time से reproductive isolation है आज की date में dog और wolf interbreed क करेंगे तो हो सकता है कि हो भी जाय प्रोजनी लेकिन sterile होगी या hybrid vigor नहीं होगा कुछ ना कुछ defect वहाँ पर आ जाता है याने की अलग species बन चुकी अब यह देखिए इसके जो reproductive isolation के दो सब टाइप हमने बात करी pre-mating isolation और post-mating isolation, pre-mating isolation मेटिंग करने से पहले ही isolate हो गया इस plant में भी हो सकता है, insect animals में भी हो सकता है, psychological association, isolation किस तरह का, इनके बीच में association हो यह नहीं बाता, psychologically different behaviors इनके exhibit होते है, courtship behavior अलग-अलग है, complex feature है यहाँ पर, यहाँ पर male female bird को mating करने के लिए courtship behavior के उपर ध्यान देना पड़ता है, याने कि otherwise mating ही नहीं होगी इनमें, है ना, तो ए अबरदस्ती mating हो जाए, मान लिजिए, एक तरह का mechanical कुछ induced करके hormonal induced mating fishes में होता है, hypofication करके mating करा दी जाती है, ऐसा कुछ अगर करा भी देंगे, तो हो सकता बचा रह जाए, isolation में लेकि nature में तो ऐसा होता नहीं, nature में isolate होते जाते होते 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 है, seasonal isolation हो जाता है, अलग mating pattern हो गया, मान लिजिए, कोई जीव कहीं दूसरे आसपास के इलाके से आया, उसमें थोड़ा सा behavior में change हो गया, seasonal variation है, तो seasonal isolation हो जाता है, मतलब एक ही species है, मान लिजिए, एक ही species है, या related species है, लेकिन इन में seasonal variation है, अलग-अलग season में इनका maturity होती है, mating के लिए तो गया, gametic isolation बह से incompatibility आ गई, gametic isolation, एक बार ये करेकरम शुरू हो गया, तो आगे continue रहेगा, दो अलग-अलग species बनने में देर नहीं लगेगी, ठीक है, यह देख लीजी, then comes post mating और post zygotic isolation, कभी mating हो भी गई, फिर भी isolation हो गया, incompatibility की वज़े से isolation हो गया, hybrid inviability, hybrid जो है, viable नहीं है, viable का मतलब ह है, कि produce तो हुए, लेकिन बहुत अच्छी आगे progeny नहीं बना पाई, इनके gamit बहुत ज़्यादा fertile नहीं है, ठीक है, hybrid sterility, या hybrid breakdown जैसे चीजें हो जाते है, incompatibility भी एक बड़ा important feature है, चली आगे बढ़ते हैं, incompatibility हम देखते हैं, कि plants वगरा में भी काफी ज़्यादा incompatibility, self incompatibility होती है, किसी related species की incompatibility हो गए, तो in plants, pollen tube fail to grow and will not reach the ovule, बचों आपने northern white rhino की स्टोरी सुनी होगी, आज से 20 साल पहले सिर्फ 4 बचे थे northern white rhino में, अब 2 बचे हैं, दोनों females हैं, last जो male था, वो भी कुछ दिनों पहले उसकी death हो गई, नाम था सुदान, और उसके पहले एक female उसका नाम था nola, जो दो female बची हुई हैं, अब उनसे कुछ हो नहीं सकता, तो इसलिए उनके नाम भी मैंने याद नहीं रखे हैं, नाम तो सब के हैं, अफरीका में उनको रखा गया है, तो जो nola की death हुई, nola की death के बाद 3 बचे थे, तो पिछले 20 सालों से उनके conservator कोश कर रहे हैं कि उन rhino के बीच में mating हो, mating हुई भी कई बार, लेकिन fertilization नहीं हो पाया, तो ये एक तरह का incompatibility ही कह सकते हैं, अब तो दिन गिन रहे हैं, फिक है, isolation मतलब separation, separation जरूरी नहीं है कि कि किसी को अलग कमरे में बंद कर दो, किसी को अलग कमरे में बंद कर दो, कट घरे म शेरों को, जरूरी नहीं है, separation का मतलब होता है, पास-पास, लेकिन reproduce नहीं कर पा रहे हैं, तो ये isolation ही हो गया ना, एक तरह का, isolation, separation हो गया, तो जो मैंने northern white rhino की कहानी सुनाई, northern white rhino पिछले 20 साल से 4 ही बचे थे, scientist ने जीत और मेहनत कर ली, कि इनकी species को बढ़ाया जाए, क् लकिन कुछ कर नहीं पाए, अलाकि जो मेल सुदान है, उसका germ plasm, उसका semen भी store करके रख लिया गया है, क्योंकि एक और related पर जाती है, जिसको कहते है, southern white rhino, कोशिश इस चीज़ के उपर है, कि southern white rhino के अंदर, हम surrogate तरीके से अगर develop करा ले जाए, यानि कि जो northern white rhino की female है, उनके ovum भी सुरक्षित रख लिये गये, और सुदान जो था आखरी male rhino of northern white species का rhino का, उसका sperm भी रख लिया गया है, लेकिन अभी भी वो technique ही develop नहीं कर पाए, जिससे दोनों में fertilization करके, southern white rhino में surrogate mother के तोर पर उसको use करने, अलाकि research इस पे अभी भी चल रहा है, ध्यान द जीजे इस बात को, तो एक तरह की incompatibility हो गई, incompatibility बड़ी common है, आपने भी देखा होगा, childless couple के बारे में भी सुना होगा, incompatibility हो सकती, बहुत तरह की incompatibility हो सकती, आगे बढ़ते हैं, now hybrid inviability के बारे में बता दिया, याने की fertilization तो हो गया, लेकिन viability नहीं है, viable नहीं है, या कभी हुआ भी fertilization, अगली generation में, कभी नहीं हुआ, hybrid inviability may reappear at any stage of development, कभी भी दिखाई दे सकता ये, एक अध जनरेशन के बाद भी दिखाई दे, अब ये देखो न, ये सब hybrid हो है, ये क्या है, ये lion है, अब इस lion के ओपर देख लीजी, यहाँ पर चित्तियां कैसी दिख रही है, ये lion जैसा तो नहीं दिख रहा है, है ना, इसके अंदर कुछ mixture है, ये देख लिए, zebra और quagga, इस तरह के mixtures भी देखने को मिलते हैं, ये देख लीजे वोल्फ, अब ये specifically कौन सा है, इस पे चर्चा हम नहीं कर रहे हैं, just एक idea आपको दे दिया गया, ठीक है, then comes hybrid sterility, hybridization तो हो रहा है, लेकिन जो hybrid produce हो रहे हैं, वो fertile नहीं है, sterile hybrid produce हो रहे हैं, जैसे horses and donkeys are two different species, जिसमें hybrid mule बनता है, जिसको खचर कहते हैं, mule का हिसाब किताब ये है कि उसका, जो male donkey होगा, उसकी progeny है, यानि कि father is donkey, mother is horse, simple सी बात है, father donkey, mother is horse तो खचर, और father is horse, mother is donkey तो ही नहीं ये दोनों के दोनो sterile होते हैं, ये fertile नहीं होते हैं, इनको use किया जाता है, बड़े सारे kामों में, ये काफी hardy होते हैं, खचर के बारे में आपने सुना, पहाडी लाकों में इसको use किया जाता है, सامان की ठुलाई में use करते हैं, इस तरहे देख लो, यहाँ पे हल जैसा mechanism ज पतलब कहानी तो भिलकुल ठीक ठीक शुरू हुई, यानि कि जो parent generation है, उनके बीच में meeting भी कराई गई, कोई दिक्कत नहीं है, यह parent generation में माल लीजिए, मैं size से दिखाता हूँ, यह देखिए, यह parent generation है, एक parent generation, यह दूसरा parent है, size से relate करिए गया, और कुछ नहीं करना है, इनका F1 जो progeny हुई F1 progeny size से देखिए ये देखिए ये बेटर है ना बस खाली size relate करिए मैं यहाँ पर किसी एक character की बात नहीं कर रहा हूँ मैं सिर्फ size की बात कर रहा हूँ ये देख लो इनका size इतना है इनका size इतना है और mating होके जो F1 generation हुआ उस F1 generation का size देख लो अब F1 generation जब F1 generation को बनाएगा तो size normal आना चाहिए कई बार क्या होता है कि parent जैसा size मिल जाता है और कई बार तो क्या होता है और चोटा हो गया मतलब वो बेकारी हो गया किसी काम का नहीं रहा तो इसको कहते है hybrid breakdown बना तो hybrid लेकिन आगे के generation में वो breakdown हो गया यह देखू पादर से भी चोटे है hybrid breakdown hybrid हुआ लेकिन breakdown हो गया है ना आज एक और नया chapter स्टार्ट हुआ है मैं आपके साथ नया chapter स्टार्ट यह strategies for improvement in food resources वो chapter आपके नीट में बड़ा important है तो अभी animal husbandry से शुरू किया आपने out breeding out crossing यह सारी की सारी devices के बारे में आप पढ़ेंगे समझेंगे और उसके बाद जाएगा और plant वाला portion मैं करा हूँगा so we will ensure that आपका syllabus हर हालत में complete हो जाए आपकी practice भी अच्छी हो और detailed learning के लिए आप हमारे साथ जुड़ी सकते है और academy subscription के साथ भी जुड़ सकते है यह देख लीजे फिर हमने example करा कि hybrid breakdown किन में किन में होता है यह देख लीजे African lioness जो टाइगन का production हुआ polar bear और alaskan brown bear के बीच में mating हुई मिलार्ड एक तरह की बतक और pin tail duck के बीच में हुई platy and sword tail fishes के बीच में हुई समझ में आई वा तो यह hybrid breakdown के examples हो जाते हैं आगे बढ़ते हैं hybrid breakdown में ध्यान दीजिए hybrid breakdown में normal condition में इन animals में interbreeding नहीं होती याने की normal condition में ये अलग प्रजाती already बन चुके हैं evolution हो चुका है हमने test करके देख लिया कि हमने चाह कर भी इनके बीच में mating नहीं करा पाए क्योंकि isolation हो चुका था बहुत पहले अब क्या होगा बहुत देर हो चुकी है नई प्रजाती बन चुकी है evolution ने अपना काम कर दिया evolution as a tool has already worked है न तो ये प्रमाण मिल जाते हैं कि evolution हुआ है कि related species के बीच में भी अफ fertility नहीं बची है समझ में आई वा तो reproductive isolation दुबारा से बता रहा हूँ achievement of reproductive isolation through combined effect of isolating mechanism appear to be an important step in speciation इसमें कोई शक नहीं है कि reproductive isolation से नई प्रजातियों का शुरिजन होता है वही reason है कि Australia में marsupials grow किये लेकिन वहीं पर जो adjoining land masses है जैसे Asia हो गया या Africa हो गया वहाँ marsupials नहीं है reproductive isolation की वज़े से Darwin finches में जो adaptive radiation देखा गया इसमें भी reproductive isolation कुछ ना कुछ effect करता है क्यों करता एक तो food habit की वज़े से उनमें changes है अलग-अलग island group में रह रहे थे अलग-अलग तरह की food की availability के करण main land से दूर हो गए तो जो ancestral stock था उसके साथ mating नहीं हो पा रही थी तो यह क्या है reproductive isolation का ही mechanism तो है तो reproductive isolation कई तरीके से हो सकता है reproductive isolation भी आपने बखुबी समझ लिया है बिलकुल अच्छे से आप समझ चुके है reproductive isolation के बारे में एक है रितेश यहां पर ध्यान दो विश्णु प्रिया अभिशेख रॉयल मलिक अदित्या पलस क्या लिए आगे बढ़े अज़ा कई बच्चे मैंने बाद में देखा कि कई बार बच्चे नाम लेते रहते मेरा नाम लीजिए मेरा नाम लीजिए मेरा नाम लीजिए बच् नाम के पीछे क्यों पड़े रहते हैं कि सर आप मेरा नाम ले लीजी एक बार बच्चों आप बहुत आगे जा सकते हैं आपके अंदर वो potential है वो power है जो आपको बहुत उचाई तक एक बड़ा चमकता हुआ सितारा बना सकता है तो मेरे नाम लेने ना लेने से कुछ फरक नही पढ़ने वाला ये चीज़ ध्यान रखेगा नाम तो आपका medical college की list में आना चाहिए और 2030 mission 2030 में नीलगिरी में आना चाहिए within those 1 lakh doctors जिनके बारे में मैंने the legacy of नीलगिरी session में चर्चा करी है योट्यूब पर session है आप देख सकते हैं the legacy of नीलगिरी और अपनी क्याने की involvement जरूर बता दीजिएगा कि आप उसका हिस्सा बनने जा रहे हैं याने are you interested for that or not right संतोष, आदित्या, दिशा, चेतन, लवीज, सायली, अनमोल, नफीस, केडी, रॉनक, नॉलिज़ प्लस, क्या बात है, रीथ, मॉप्स, रोहित, रित्विक, एसार गेमिंग, ठीक है, हमज़ में आगी बात है, very good और आज एक और मैंने session लिया था, दो पहर तीन बजे, आप सबने देखा होगा, और मेरे ख्याल से अगर उन में जो processes आपको बताये हुए हैं, अगर उन processes को आप ध्यान दे, बखुबी निखार आएगा, और आप अपनी मन्जिल के सफर तक पहुँचने में 100% कामियाब हो इसमें कोई शक नहीं है, कोई आपको रोकने से, बात करते हैं वच्छो special classes के schedule के बारे में, तो special classes का यह हमारा usual timing है, special classes क्या है, कहां देखने को मिलती है, इस बारे में थोड़ा सा आपको मैं बता देता हूँ, unacademy learning app को जब आप install करते हैं, तो आप हमारी कुछ free classes भी जाता है, जरूरी नहीं है कि आपको subscription ही लेना है, आप इन classes को देखें, process को समझें कि unacademy subscription पर किस तरह से पढ़ाई होती है, एक बार समझ गए, आपको जब confidence आगया, आप समझ गए कि हाँ बई, अब हम इस mechanism से, इस mode से पढ़ सकते हैं, तो आप join कर सकते हैं, unacademy subscription, pre of cost classes हैं, special classes, previous special classes भी available हैं, आप हमारी profile में जा करके हमारी previous classes को भी देख सकते हैं, recording देख सकते हैं, और जो current classes हैं, जो sessions होने वाले, उन sessions को भी attend कर सकते हैं, उसके बाद ही अपना mind makeup करके, तब आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, detailed learning के लिए, ठीक है, यह रहे YouTube पर session दीपक सर के, Monday to Wednesday class 11th की बारी होती है, शुरुवात होती है, physics के साथ महन सर के session से, फिर सीप मैं हम आपको zoology कराती हैं, अनूप सर आपको chemistry कराते हैं, और फिर मैं आपको botany portions कराता हूँ, अनूप उत्ता सर भी physics आपको कराते हैं, और अनूप सर chemistry फिर कराते हैं, तेक है न, अनूप सर क के दो sessions होते हैं आपके लिए, बहुत जादा महनत सर कर रहे हैं आप सब के लिए, Sunday is the day for motivation, देखिए Thursday to Saturday again, हमारे sessions और साथ बज़े शाम को मेरा session होता है, तो आपको ये सारे के सारे session वैसे तो नहीं miss करने हैं, सारे attend करने हैं, लेकिन मैं चाहूंगा कि मेरा session आप जरूर attend क बच्चे वो भी आएं, 2021, 2022 के बच्चे भी आएं, क्योंकि ecology section को पूरा एक nutshell में 4 घंटे का session होगा, शाम 5 बजे से रात 9 बजे तक आपको समझने का मौका मिलेगा, ठीक है, टेलिग्राम चैनल की बात करते हैं, टेलिग्राम चैनल को access करने के लिए, सबसे पहले टेलिग्र आप को install करें, go to the browser type livedaily.me forward slash chat और आप इस group के साथ जुड़ जाते हैं, सारे के सारे update मिलने शुरू हो जाते हैं, livedaily.me forward slash neat ये वो feature है, जिसके थूरू आप हमारे सारे previous lectures को view कर सकते हैं, जितने lectures हो गए हैं, उनकी playlist आपको मिल जाती है, physics, chemistry, biology, तीनों के तीनों की playlist मिल जा हैं, anacademy subscription की बात करते हैं, बचों यहाँ पर मिलती हैं, आपको structured life classes, वो भी country के best educators के साथ, you can interact with us, live pole leader board, test series analysis और live doubt clearing session जैसे बहतरीन feature होते हैं, live pole analysis का मतलब होता है, मसलान आप session में हैं और किसी question के उपर pole किया गया, तो तुरंत के तुरंत आप अपनी relative rank देख लेते हैं, all series analysis, time to time tasks होते रहते हैं, weekly quizzes और mega quizzes, जिन में आप अपनी performance को judge कर सकते हैं, live doubt clearing session होते हैं, after every three lecture, वहाँ पर आकर के आप अपने सारे के सारे doubts clear कर सकते हैं, तो इससे बढ़िया तो कुछ है ही नहीं मेकाने से, हमारे year long batch courses already running है, इन batches के साथ जुड़ें, 11th का batch चल रहा है, 12th के batch चल रहा है, और जैसे 11th के batch में 11th का syllabus complete होगा, 12th के courses chapter starting से शुरू हो जाएंगे, और 12th के batch में जैसे 12th complete हुआ, 11th start हो जाएगा, इसके अलावा मैंने complete biology course आप सब के लिए morning hours में introduce किया है, 11 am to 12, 30 pm, उसमें मैं complete biology starting से पढ़ा रहा हूँ, आप उन batches के साथ भी जुड़ सकत है, वो batch course नहीं है, सिर्फ मेरा individual course है, फिकर करना क्या है, इसके लिए आपको play store पर जा करके unacademy learning app को install करना है, unacademy learning app को install करने के बाद आप हमारे special classes भी देख सकते हैं, और plus subscription के लिए आपको plus पर click करना पड़ेगा, plus के बाद need youg select करिए, get subscription पर click करिए और ये window आ जाएग बचों 9, 10, 11 के बच्चों के लिए 24 month का subscription ही बहतर रहता है, जिन बच्चों को final attempt लेना है next year, वो 12 month का subscription ले सकते हैं, और 12 के बच्चे जो अगली साल पहली बार देंगे, उनके लिए भी मैं advise करूंगा 2 year का subscription है, reason है, reason यह है कि 2 year का subscription बहुत ही जादा cost effective पड़ता है, आप द होता है कि किसी कारण वश आपके marks उतने अच्छे नहीं आपाए, तो आप एक और attempt लेना चाहेंगे, अगर 2 साल का subscription है, वो वही पर instantly आपको help करेगा, और मान लीजिए, एक साल में आपका selection हो जाता, well and good, आप एक साल का subscription किसी को gift कर सकते हैं, अपने किसी known में, relative co-friend को वो सिर्फ मैं ही पढ़ाऊंगा, नेट UG category में जितने educator हैं, सब के batches के साथ आप automatically जुड़ जाते हैं, सब के courses attend करते हैं आप, right, और मेरी guidance में तो रहेंगे ही रहेंगे, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, तो code यूज करिए प्रदीप लाइब, इसके अलावा आपके कोई friends, relatives भाई, बहन, cousin, कोई भी Unacademy पर किसी और category में जॉइन करना चाहें, तो आप ये code refer कर सकते हैं, इस code को यूज करके Unacademy पर कोई भी subscription लिया जा सकता है, code एक फायदे अने, यह बार आप कहते हैं, सर आपने पूरा ठीक से बताया नहीं, तो मैंने का नहीं बताना भी जरूर करना बहुत ही आवश्चक है, और बेल आइकन को भी हिट कर दीजे, ताकि सारे के सारे अपडेट्स मिलते रहें, हैश नीट लाइफ डेली पर भी अपने social media platform पर शेर करें, ताकि इस revolution के बारे में country के हर एक बच्चे को पता चल सके, Unacademy, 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 Unac sister channel, together let's crack it, and for joining with Unacademy subscription, use code Pradeep Life, you will also get 10% discount by using this code, मेरी guidance में आपको अपनी मंजिल का सफर तै करने का मौका मिलेगा, और बाकी सारे educator के साथ भी जुड़ जाते हैं, मेरा आशिरवाद आपके साथ हमेशा है, that is all for now बच्चों, see you all again tomorrow morning in the special classes, तो कल special classes Sunday है, Sunday के दिन कई सारी special classes होत करें, NTA paper discussion करा रहा हूं आज कल, इसके लावा कल शाम पाँच बजे marathon session Unacademy NEET channel पर देखना ना भूले, that's all for now, see you all very soon, take care, bye-bye. झाल